हाथ से हाथ वाले कार्यक्रम के बीच में सचिन पायलट का इंडिविजुअल प्रोग्राम और आज जयराम रमेश का एक बयान आया है कि आ, आते जाते लोग रहते हैं, पार्टी इंपॉर्टेंट है। ये बयान आप ऊपर देख भी सकते हैं, लिंक आप देख सकते हैं जिसमें जयराम रमेश क्या बोले हैं। तो उन्होंने कहा पार्टी इंपॉर्टेंट है, तो किसी के आने और जाने की संभावनाएं बन रही है क्या पार्टी छोड़ के?
देखिए, जयराम रमेश लगातार, जहां तक मैं देख रहा हूं, ये चौथी बार ये बयान दे रहे हैं। दोनों नेता एसेट हैं, संगठन के हित में फैसला होगा, वही रटी रटाई जुबान है और लगातार बोले जा रहे हैं फैसला होगा, संगठन के हित में होगा, जल्द होगा।
जी। लेकिन सचिन पायलट अपनी बैटिंग पे उतर चुके हैं उन्होंने।
हालांकि सचिन पायलट ने अब तय कर दिया है कि वो जनता के बीच में जाएंगे, जैसा कि उन्होंने अपना ट्वीट भी किया है।
जी जी बिल्कुल।
जी
आ, ये जो अभी की जो स्थिति बन रही है rajasthan में कि gehlot भी एक्टिव हुए हैं और सारी पार्टियां एक्टिव हैं, तो कुल मिलाकर दो हज़ार तेईस का vidhansabha चुनाव का बिगुल बजने से पहले की शुरुआत हो चुकी है। आप ये मान सकते हैं कि किस तरह से जाजम बिठाई जाएगी।
देखिए, दो हज़ार तेईस का जो बिगुल है वो हम मान सकते हैं कि चौदह जनवरी के बाद बज रहा है, लेकिन अभी भी नेता और कार्यकर्ता असमंजस में है, चाहे वो भाजपा में हो चाहे कांग्रेस में।
जी। चेहरा कौन होगा?
नेतृत्व किसका होगा, किसके पीछे खड़े हों, किसके साथ जाएं, तो वो तय नहीं कर पा रहे हैं।
जी। हम्म जी।
तो एक चुनावी माहौल जो होना चाहिए वो नहीं बन पा रहा है। और अभी rajasthan में काफी पानी बहना बाकी है, कौन कहाँ जाएगा। कहा तो ये भी जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो अट्ठाईस को रैली है उसमें कुछ नेता भाजपा ज्वाइन कर सकते हैं, ऐसी भी जानकारी आ रही है सामने अभी, हालांकि उसकी पुष्टि अभी तक नहीं हुई।
अच्छा, कांग्रेस के नेता। जी। दिल्ली से एक अपुष्ट खबर है कि आम आदमी पार्टी जो कि राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा पा चुकी है, कुछ लोग उधर भी जा सकते हैं,
जी बिल्कुल, आम आदमी पार्टी के नेताओं ने यह दावा भी किया है कि करीब एक दर्जन सत्तारूढ़ विधायक उनके संपर्क में है।
कांग्रेस के लोग। जी
ये आम आदमी पार्टी के नेता दावा कर रहे हैं, हालांकि उसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हो रही।
जी।
ओम प्रकाश हुडला जो महुआ से विधायक हैं, अरविंद केजरीवाल से मिले भी थे, उनकी तारीफ भी की, अरविंद केजरीवाल ने भी उनकी तारीफ की, फोटोज भी आए थे।
जी जी जी।
तो कई ऐसी संभावनाएं हर पार्टी तलाश रही है और कई नेता भी अपनी संभावनाएं तलाश।